Morning all of you. आज हम आप लोग पढ़ा रहे हैं एन एम फ़र्स्ट ईयर का subject community health nursing. Community health nursing में आज हम आप लोग पढ़ाएँगे क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम, tuberculosis control programme के बारे में। तो देखिए क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम, तो देखिए tuberculosis control programme, क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम, यह कार्यक्रम उन्नीस सौ बासठ में प्रारंभ किया गया। क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम जो शुरू किया गया वह सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में शुरू किया गया। इसके उद्देश्य देखिए, उद्देश्य क्या थे, पर्पज या एम क्या थे इसके। देखिए टीबी, क्षय रोग में tuberculosis जैसे टीबी शॉर्ट में कहते हैं, नियंत्रण कार्यक्रम के उद्देश्यों को दो वर्गों में बांटा जा सकता है, दो भागों में बांटा जा सकता है, दो वर्गों में बांटा जा सकता है। लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव वृद्ध उद्देश्य, शॉर्ट टर्म उद्देश्य, लघु उद्देश्य। देखिए लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव, इसके अंतर्गत निम्नलिखित उद्देश्यों को सम्मिलित करते हैं। एक वर्ष में एक व्यक्ति को संक्रमण हो, मलेरिया संक्रमण दर चौदह वर्ष कम आयु में एक प्रतिशत से भी कम हो। इसका उद्देश्य वर्ष में एक व्यक्ति को संक्रमण हो और मलेरिया संक्रमण दर चौदह वर्ष कम आयु में एक प्रतिशत से भी कम हो, इसका उद्देश्य था। नेक्स्ट है short term objective. Short term objective क्या थे देखिए, हॉस्पिटल में आने वाले सभी रोगियों में से मलेरिया रोगियों की पहचान करना। हॉस्पिटल में आने वाले, हॉस्पिटल में जो भी पेशेंट आते थे उसमें से मलेरिया पेशेंट का की जो है पहचान करना। नेक्स्ट, नवजात शिशु बीसीजी का टीका लगाना। नवजात शिशु को हॉस्पिटल में जो नवजात शिशु है उसको जो है बीसीजी का टीका लगाना। ही क्षय रोग नियंत्रण हेतु सभी स्वास्थ्य संस्थाओं का सहयोग प्राप्त करना। क्षय रोग tuberculosis के नियंत्रण के लिए सभी जो स्वास्थ्य संस्थाएँ हैं उससे सहयोग प्राप्त करना। भारत में लगभग एक दशमलव चार करोड़ रोगी क्षय रोगी पीड़ित हैं। भारत में लगभग एक दशमलव एक लाख एक करोड़ चालीस लाख लोग रोगी जो हैं क्षय रोग से पीड़ित हैं। एक वन पॉइंट फोर करोड़ जो पेशेंट हैं वह क्षय रोग से पीड़ित हैं, टीबी से ग्रसित हैं। प्रत्येक तीन मिनट में एक हज़ार की जनसंख्या पर मृत्यु हो जाती है, इसलिए यह भारतीय स्वास्थ्य समस्याओं का प्रमुख समस्या है। प्रत्येक तीन मिनट की दर पर जो एक हज़ार की जनसंख्या पर मृत्यु हो जाती है लोगों की। इसलिए यह जो है सबसे स्वास्थ्य, यही स्वास्थ्य समस्याओं में सबसे गंभीर स्वास्थ्य समस्या है। भारत की ये जो है सभी स्वास्थ्य समस्याओं में यह सबसे गंभीर स्वास्थ्य समस्या है। देखिए, जिला क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम, जिला स्तरीय क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम टीबी नियंत्रण कार्यक्रम की बैकबोन मेरुदंड है। जिला स्तरीय क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम टीबी जो है टीबी नियंत्रण कार्यक्रम की बैकबोन है। बैकबोन मीन्स मेरुदंड है। जिला स्तर पर छः सौ टीबी क्लिनिक सेंटर बनाए गए हैं। जिला स्तरीय सेंटर पर 600 टीबी क्लिनिक सेंटर बनाए गए हैं, जिनका मुख्य मूल्यांकन राष्ट्रीय क्षय नियंत्रण केंद्र बेंगलोर द्वारा किया जाता है। जिसका मूल्यांकन राष्ट्रीय क्षय नियंत्रण कार्यक्रम जो है, राष्ट्रीय क्षय नियंत्रण केंद्र बेंगलोर जो है वह बेंगलोर में स्थित है, इसके द्वारा संचालित किया जाता है। डिस्ट्रिक्ट टीबी क्लिनिक जिला स्तरीय क्षय रोग नियंत्रण का केंद्र बिंदु है। डिस्ट्रिक्ट टीबी क्लिनिक जो है जिला स्तरीय क्षय नियंत्रण कार्यक्रम का प्रमुख केंद्र बिंदु है। डिस्ट्रिक्ट टीबी क्लिनिक के रूप में निम्नलिखित स्वास्थ्य केंद्रों पर क्षय रोग संबंधी सुविधाएँ उपलब्ध करवाई जाती हैं। डिस्ट्रिक्ट टीबी क्लिनिक के रूप में जो स्वास्थ्य सेवाएँ उपलब्ध कराई जाती हैं, देखिए, सरकारी अस्पताल, गवर्नमेंट हॉस्पिटल, सामुदायिक अस्पताल केंद्र, community health सेंटर, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, primary health centre. TB clinic का फ़ंक्शन मलेरिया के केस का पता लगाना तथा रोगी का सही समय पर उचित उपचार करना। टीबी क्लिनिक का जो कार्य होता है वह मलेरिया के केस का पता लगाना और रोगी का सही समय पर इलाज करना होता है। Revised national TB control programme R N T C P W H O की सहायता द्वारा उन्नीस सौ बानवे में क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम में कुछ परिवर्तन कर दोबारा चलाया गया, इसलिए इसे R N T C P कहते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा सन उन्नीस सौ बारह सन उन्नीस सौ बानवे में 1992 में क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम में कुछ संशोधन करके इसे दोबारा चलाया गया, इसलिए इसे R N T C P कहते हैं, revise national TB control programme कहते हैं। देखिए इसकी विशेषताएं, इस कार्यक्रम की मुख्य विशेषताएं हैं। शॉर्ट टर्म कीमोथेरेपी द्वारा रोगी में से पचासी प्रतिशत को पूर्ण ठीक ठीक लगाना। शॉर्ट टर्म कीमोथेरेपी द्वारा पेशेंट को पूर्ण रूप से ठीक ठीक लगाना, लोगों को, पेशेंट को सत्तर प्रतिशत से दस स्टेप्टम पॉजिटिव केस का पता लगाना, सत्तर प्रतिशत से स्टेप्टम पॉजिटिव केस का सत्तर प्रतिशत लोगों में जो है स्टेप्टम पॉजिटिव केस का पता लगाना। उप जिला स्तरीय चल, चल रहे क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रमों को राज्य व केंद्र सरकार द्वारा मजबूती प्रदान करना। उप जिला स्तरीय द्वारा क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रमों को राज्य व केंद्र सरकार द्वारा मजबूती प्रदान करना। एंटी tuberculosis औषधियों की सही आपूर्ति का पता लगाना। एंटी tuberculosis औषधि का, औषधि की सही आपूर्ति का पता लगाना। क्षय रोगियों की केयर केयर हेतु स्वास्थ्य कर्मियों को ट्रेनिंग देना। जो क्षय रोग क्षय रोग से ग्रसित जो पेशेंट है, टीबी से ग्रसित जो पेशेंट हैं, उनकी केयर करना, स्वास्थ्य कर्मियों द्वारा उनकी देखभाल करना। गैर सरकारी संस्थाओं के सहयोग प्राप्त करना, गैर सरकारी जो संस्थाएँ हैं उससे सहयोग प्राप्त करना। उन्नीस सौ तिरानवे में एस I D A की सहायता से R N T C P में पिलॉट फ़ेज़ I D की सहायता से R N T C P में पिलॉट फ़ेज़ को प्रारंभ किया, जो कि मुख्यतः मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता, बेंगलोर तथा महाराष्ट्र में प्रभावी रूप से कार्यकृत हैं। यह जो कार्यक्रम है वह पिलाट फ़ेज़ जो है वह दिल्ली, कलकत्ता, बेंगलोर तथा महाराष्ट्र में मुख्य रूप से प्रभावी हैं, यह कार्य कर रहे हैं। इस फ़ेज़ के अंतर्गत पेशेंट के इलाज के लिए DOTS D O T S कार्यक्रम चलाया गया। आगे देखिए DOTS D O T S direct observe therapy for short term. इसके अंतर्गत रोगियों को तीन श्रेणियों में बांटकर स्वास्थ्य केंद्र पर बुलाकर औषधि दी जाती है। इसके अंतर्गत डॉट्स के अंतर्गत जो है direct observe therapy for short term, इसके अंदर अंतर्गत पेशेंट को तीन श्रेणी में बांटकर स्वास्थ्य केंद्र पर बुलाकर औषधि दी जाती है। R N T C P के द्वारा गोल्स। भारत विश्व का दूसरा देश है जिसने देश की जनसंख्या में क्षय का डॉट्स द्वारा नियंत्रण किया। भारत जो है विश्व का दूसरा देश माना गया है जिसने देश की जनसंख्या में क्षय नियंत्रण कार्यक्रम का डॉट्स द्वारा इलाज किया है, डॉट्स द्वारा क्षय पर नियंत्रण किया है। उन्नीस नाइनटीन नाइन्टी थ्री में लगभग बत्तीस लाख रोगी टीबी के शिकार थे, जिसमें से साठ हजार लोग पूर्णतः स्वस्थ हो चुके थे। अक्टूबर 2004 तथा 22 राज्यों की तिरसठ प्रतिशत जनसंख्या R N T C P के अंतर्गत कवर कर ली गई है। अक्टूबर 2004 के के अनुसार जो 22 राज्यों की तिरसठ प्रतिशत जनसंख्या को R N T T C C P के के द्वारा कवर कर दी गई है। देश भर में इस क्षय रोग के, इस रोग के निदान के लिए 9000 प्रयोगशाला स्थापित की जा चुकी है। देश भर में इस टीबी रोग के निदान के लिए 9000 प्रयोगशाला स्थापित की जा चुकी है। R N T C P द्वारा क्षय रोग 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 से होने वाली मृत्यु दर उनतीस प्रतिशत से चार दशमलव सात प्रतिशत हो गई है। R N T C P द्वारा क्षय रोग नियंत्रण से क्षय रोग से होने वाली जो मृत्यु दर है, मृत्यु दर उनतीस प्रतिशत थी, वह अब चार दशमलव सात प्रतिशत फोर पॉइंट सेवन परसेंट हो गई है।
Thank you. I love you.